जब दुनिया की सबसे बड़ी लड़ाई हो रही थी भगवान राम पुल बना रहे थे तो एक मराठी लोग गीत में कविता आती है विनोध भट जी ने उसे कहानी के रूप में लिखा बड़े लोकप्री लिखा कें कि भगवान शिला के उपर बैठे थे तो देखते थे कि गिलेरी जो थी वो खुद को लपेट ती रेत में और पर समद में आलेथे थी फिल लपेट ती थी पर समद में आले थे भगवान को समझन में लिखा लिया विल दे चोड़ और हो मझे चोंड जो भी हो काम करना ritKe पर बना रहें सम chambers выпуск ने से ने बगवान बना रहें पर जब हिस्ट्री लिखी जाएगी तो मेरा नाम फुल बनाने वालों में लिखा जाएगा न्याय करने वालों में नमस्कार। आप सब को बहुत बहुत प्रणाम नमस्कार। कैसे हैं आप, how are you? मैं इस हॉल में गुसने से पहले मेरे मन में चार्टर्ड अकांटेंट्स को लेके एक बहुत ही अलग इमेज थी, कि वो बहुत शान्त होते हैं, गंभीर होते हैं और वो आपके जो बैलेंस शीट के फिगर्स है, उनके हिसाब से उनके चहरे की जो भंगी माएं वो बदलती र हैं, लेकिन आपने इस बीच तीन या चार मिनट में जो जो किया, उससे मुझे ऐसा लगा नहीं कि मैं चार्डर अकांटेंट्स की बीच में हूँ, मुझे लगा मैं इस बीच में हूँ और परफॉर्म करने के लिए आया हूँ, पहले तो मैं आपको विश्च करता हूँ, कि आपकी जो जवानी है और यह जो आपका जोश है, जिन्दाबाद रहे सदा, आबाद रहे, ऐसे ही आप रहें, आपके बारे में बाहर जो बाते होती है, चुकि मैं आउटसाइडर हूँ, एक तरीके से आप मानिए, मेरी मुलाकात सारे प्रफेशन से हुई है, लेकि सब से कम चार्डर अकांटेंट से हुई है, मैं चार्डर अकांटेंट के नाम पे, जो मेरा C.A. है, उसे ही जानता है, हमको, कैसे करना है, मैं उसको बताता हूँ, अपले, मिल लेंगे, चुकि अर्थ के मामले में मुझे केवल शब्त का अर्थपता थ, बाकी अर्थ नहीं पता है क्या होता है, पर मुझे ऐसा लगता है कि आप संविधान की सरचना से भी पहले के संस्थान हैं, यहनि कि ज ईड़िसिपुनिरी इंट्रच्चिन्स कर रहा है। लोग वेटरनरी समझ रहा है कि DOC's को कैसे पाला जाता है लोग पाला जाता है। अभी मुझे ऐसा लगता है कि जो आपका काम है जो कि बहुती गंभीरता काम है मैं पसीने बहाकर पैसा कमा सकता हूं लेकिन वो पैसा, वो अर्थ किस प्रकार से उसका सेग्मेंटेशन हो, जो टेक्स गॉवर्मेंट को जाना है, वो गॉवर्मेंट को मिले और जो नागरिक के नाते मुझ पर जितना रहना है, वो मुझ पर हो ये ऐसे हो गया है, जिसे C-grade cities में लोगबाब 200 मेटर के मकान में जब घर बनाते हैं, तो वो आर्किटेक्ट को नहीं लेते, वो खुदी एक नक्षा खीचते हैं, इधर किचिन बन जाएगी, इधर रूम बन जाएगा, और जब उनके बेटे-बड़े हो जाते हैं, I.I.T. पढ़ाते हैं, C.A. हो जाते हैं, ड कान लेता है, तो उसके इंटिरियर के लिए वो चार-पांच लाख रुपे निकाल कर रखता है, कि यह किसी इंटियर डिजाइनर से बात करूँगा, उसके सेग्मेंटिशन है, तो चाड़िड एकाउंटेंट्स का काम जो है, सोसाइटी में, वो अभी यह माना जाता है, कि को बहुत ज्यादा सोचेगा, समझेगा, वो करेगा, मैं जिस कस्वे में रहता था, मुझे आज भी याद है, वहाँ एक कमपनी सेकेट्री सजजन थे, सीए भी निते हो, उन्हों ने गाजियाबाद के किसी सीए से महर लगवाने का काम ले रखा था, समझ गए होंगे आप और शायद हर वो जो फारम सोलय क्या मिलता है, उस पर हर एक पर वो पांसो रुपे शाद बहाँ जाते होंगे सीए साब को, हम से दो अजार रुपे मेरे पिताजी से लेते थे और सबसे लेते थे, साल में एक बार भढ़ जाते थे, और बात खतम हो जाती थी, दीमी दीमी अब हिंदुस्तान में जिस तरीके से पैसे आने शुरू हुए है, मद्यमवर्ग बढ़ा है, उच मद्यमवर्ग विशेश शुप से, जो अपर मिल्ली क्लास है, उसका राइस हुआ है, और एक नया हिंदुस्तान बन रहा है, इर्रेस्पेक्टिव अफ अल्ड़ पॉलिटिकल डिफरेंसे यह तो आप मानेंगे कि इंडियन एकनॉमी पूरी दुनिया में इस समय एक बहुत उम्मीद की तरह से जेखी जा रही है, लोग बाग इसकी तरफ ध्यान से देख रहे हैं कि क्या होगा, मैं भी दुनिया के दूसरे मुलकों में जब यात्रा करता हूँ, तो बिशेश रूप से कुड़ता पजामा पैनता हूँ, या जैकेट पैनता हूँ, जो सुभे पैन रखी थी, तो जब आप जाते हैं लंदन में और अंडर्ग्राउंड में जाते हैं, या लंदन से पैरिस की, आप ट्रेन में जाते हैं, तो आपकी बगल में बैठा हूँ, एक विदेशी, आपके कपनों को देख कर, या भारती और पाकिस्तानी लोग जो आपके साथ फोटो किचा रहे होते हैं, आपको नमस्ते कर रहे होते हैं, जिग्याशावस, out of the curiosity, आपसे पूछता है, from which country you are, और मैंसे कहता हूँ, I am from India, तो वो भारत की बात करते हैं, मैं कहता है, Indians, very good engineers, very good doctors, very good chartered accountants, तो ये जो ये जो ख्याती है, ये जो ताकत है, इस देश की पैदा हुई है, ये हमारे और आपके मध्यमवरगी ये परिवारों के लड़के लड़कियों ने पैदा किया है, सरकारे के वल मानक होती है, मैं चला के देख चुका हूँ, सरकारों का सिर्फेका, आप और हम ही वो भारत हैं, जब हम भारत की इसे प्रशनशा करते हैं, कि बरस्ते हुए गोलों के बीच, जहां दो देशों की सेनाएं अपने मिसाइल बड़सा रही हैं, वहां कोई लड़का अगर तिरंगा दिखा देता है, तो दौनों सेनाएं सल्यूट करके उसे रास्ता दे देती हैं, जो ताकत इंदुस्तान की बनी है, यह जो नए भारत का सपना इस शताबदी में हमने देखना शुरू किया है, इसमें सरकारों का इतना ही उपियोग है जितना आपकी कॉन्फरेंस कराने में इस हौल के प्रबंधकों का उपियोग है, कि उन्होंने जगे दिये आपको, बाकी तो आप जो तै करोगे, आप जो इखटे होगे, आप जिस तरह से टीम वक करोगे, उसी तरीके से आपका संस्थान चलेगा, यह संस्थान आज जो खड़ा हुआ है, और पूरे भारत में जो आपकी रेपुटेशन है, सरकारण ने सिर्फ आपको प्रेटफार मुपलद कराया है, यह आपके एक-एक व्यक्ति के पुरुशार्थ के कारण है, आपके पस्नल विगर के कारण है. मैं जो आपसे बात करने वाला हूँ, वो इसी विशे पर बात करने वाला हूँ, क्योंकि इस महफिल में, इस सभा में, सभी लोग चुने हुए लोग हैं, सभी मैं मानता हूँ कि यह जिसे कहते हैं, वॉल्यूम में कम हैं, लेकिन डैंस्टी में जादा हैं, आयतन में कम हैं, लेकिन घनत्तों में जादा हैं, एक एक व्यक्ति, बहुत सारे Chartered Accountants का प्रतिनिवत्तु कर रहा है, जो यहां बैठा हुआ है, अभी देश में एक बहुत बड़ा हिस्सा, 140 करोड में, एक बहुत बड़ा हिस्सा है, जो आपका इंतजार कर रहा है, जो आपकी प्रतिक्षा कर रहा है, जैसे पहले क्या होता थ उसका यही काम होता था कि वो दांतों खाडता था, वो कुछ बताता नहीं था, वो दांतों के प्लेस्मेंट्स, है ना, आजकल तो इतनी सारी चीजे लगने लगी है, लड़कियां तो वो ब्रेसलेट लगवाती है, उसमें भी कही प्रकार के कलर रखती है, हां कि भई, यह यह वाला पहनना है, जून में यह वाला पहनना है, अब तो पूरी-पूरी सिटिंग्स होती है, आपको 10-10 सिटिंग्स मिलती है, 50-50 बिल बनता है, हर कस्बे में आप चले जाएए, 10-10 डेंटिस्ट बैठे हुए है, डेंटल सर्जरी और देंटल मेडिशन के कॉलिजिस ख तो अपॉर्चिनिटी उस संस्थान की बढ़ी, ऐसे ही आर्किटेक्ट्स की बढ़ी, ऐसे ही सिविल इजिनियर्स की बढ़ी, मैंने जो पहला घर बनवाया था, अट दे एज अफ 29 मैंने गाजियबाद में वसंदरा में पहला घर बनवाया उस सबहे मैं कॉलिज में प्रो आर्किदार होते हैं, बेलदार होते हैं, बहुत बदमाश होते हैं, तुम खुद खड़े रहना, तो मैं मारुती एटंडेट होती थी, सुभे आठ बजी की क्लास होती थी, छे बजे पहले साइट पहुंसता था, इंटें गीली करता था, पाइप लगा के और उसको बताता था, फिर बारे बजे की क्लास पढ़ा के लंच लेके वहां पर उनके सामने लंच करता था, देखा कितना काम चला, फिर शाम तक की बेलदारी लिखता था, बेलदार कितने थे, अब मैं दूसरा घर बना रहा हूं, 50 क्रॉस करने के बाद, नौई डामे, चुकि मैं उस गर म बड़ा प्रोजेक्ट है, काफी बड़ा प्लॉट है, तो मैं जाई नहीं रहा हूं, मैंने पहले दिस रिसाइड कर दिया, ये इंटीर वाला होगा, ये एक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की कंपनी है, जो बहुती तटस्त है, जो ठेकेदार की भी गल्तियां तुरंट पता सबका पैसात है, इसका इतना परसेंट है, इतना परसेंट है, टोटल बजेट है, इसका 20 परसेंट उपर जाएगा, नीचे जाएगा, यानि की, एक आदमी की कमाई में, उन सारे प्रोफेशनल्स का हिस्सा चला है, मुझे लगता है, इस हॉल में बैठकेर आप सब चार्ट तब उनको आपकी महता समझ में आएगी, और तब उनका वित्तिय प्रबंधन भी ठीक हो पाएगा, अभी तो सच्छ मुझ में वित्तिय प्रबंधन ठीक नहीं है, टेक्स के बारे में भी हम सोचते नहीं है, ये किसी की समझ में नहीं आ रहा है, टेक्सेशन, आप इतना, आप क्या काम करते हैं, आप इतने सारे क्लाइंट्स की परेशानी अपने सिर लेते हैं, और आप उसको सुकून पे छोड़ देते हैं, वो घर में सोता है, वो चुट्टी मनाने के ले जाता है, वो वीकेंड पर अपनी पत्नी को लेके जाता है, मार्च में घूमता है, वो करता है और आप परिशान नहते हैं कि नहीं इसका टेक्स ठीक कट जाए इसको बचत हो जाए मेरे क्लाइंट को यह ना हो जाए सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में है यह आपका भेव आपके है जो आप काम करते हैं बेसिकली चाटर एकाउंटेंट्स जितना मेरे समझ में आता है अब जो आपके प्रती इस समाज में एक इज़त होनी चाहिए एक आपके जो क्रेडिट आपको दिया जाना चाहिए एक आप जो अंडरलाइन होना चाहिए आपका वर्क वो थोड़ा कम है जिसे मेरी दो बेटि में नौकरी करने वाली है तो उसको पता होना चाहिए कि लंदन में सैली लेने पर भारत में स्टाइपेंड नहीं लिया जाएगा और दोनों में कैसे कैसे क्या क्या किया जाएगा ये टेक्सेशन के फार्मूले उसे ना पता हूँ तो आप पर उसे बिलीव करना होगा और लिए मैं सोचता हूँ, आप ही लोग बहतर समझ पाएंगे, क्योंकि मैं तो बाहर का आदमी हूँ, कि कैसे हिंदुस्तान के आपका सबसे बड़ा राष्ट निर्मान में योगदान ये हो सकता है, कि ये जो अंटैब्ड वाटर बह रहा है, 135 करोड लोगों का रेवेन्यू, अगर आप किसी तरीके से इसे फॉर्मूलेट कर दें, आप सबकी जिंदेगी में थोड़े थोड़े उतर आएं, तो आपका प्रोफेशन तो उपर जाएगा ही जाएगा, ये देश भी विश्वशक्ती बनने की और प्रग्रिसर हो जाएगा, इसमें भी बहुत पैसा होगा, अब सवाल आता है, यहां बेठे मेरे सारे दोस्ट सोच सकते हैं, कि मैं अकेला क्या कर सकता हूँ और मैं क्या कर सकता हूँ, मैंने अपने जीवन में जो थोड़े थोड़े प्रियोग कियें, उसमें मैंने यह जाना है कि उजाला लाने वाला अकेला ही आदमी होता है, पूरी दुनिया में जितनी भी क्रांती हुई है, वो समुहों न नहीं करी, अकेले आदमी ने कियें, और वो अकेला आदमी वो होता है, जिसे बहुत दबा दिया गया है, कुचल दिया गया है, इसको इसे केतना पुशन टु वॉल कर दिया गया है, वो जब भी छोड़ के निकला है, चाहे वो राम निकले हो, चाहे बुद्ध निकले हो, चाहे महावीर निकले हो, कोई भी जो निकला है, उसी ने समाज को इस दु आपने सत्तर के दशक की फिल्म देखी होंगी, उनमें जो हीरो होता था, उसका एक दोस्त होता था शायर, महमूद, और वो काफी विदूशक टाइप आदमी होता था, और वो हीरो इन की सहेली या नौकरानी पे मरता था, ऐसा देखा जाता था, यानि कि बहुत एक डिस्कार करेक्टर होता था, पोईट, कि कभी होना मतलब अगर आप पब्लिक प्लेस में आप से कोई पूछ और विटा, आप क्या करते हो, आपको कभी है, वो तो ठीक है, पर काम क्या करते हो, ऐसा पुछते थे लोग बाग, तो जब मैंने, मैं, I'm not blowing the trumpet by own mouth, I'm very humbly just, just, you know, unwrapping myself toward you, मैं आपके सामने स्वेम को प्रस्तोत कर रहा हूं कि मैंने कैसे किया, तो मैंने सबसे पहले ये किया कि अगर एक गाना गाने वाला, जिसने गाना दूसरे का गाया है, जिस पर अक्टिंग तीसरे ने की है, ये समरिधी ले सकता है, कि वो जाये तो एरपोर्ट पर 25 आदमी जाते हैं उसको देखने के लिए या उससे बात करने के लिए तो जिसने अपना कलेजा जलाकर आत्मा गलाकर कविता लिखी है उसको यह समाज आदर क्यों नहीं देने चाहता है उसको क्यों पैसे नहीं मिलना चाहता है इसके लिए शुरू में आलोचनाएं बहुत ज्यादा ह इतना ज़्यादा पेपर वर्क होगा, आपके आलोचना होगी, मेरी बे आलोचना होगी, यहां तक हुई कि मेरी फेटरनीटी के, जो टॉप थर्टी लोग थे, उन्होंने मेरे साथ इस्टेज शेयर करने से मना कर दिया, क्योंकि मैं कुछ गलत नहीं कर रहा था, मैं उस पूरी डायस को कंटम्प्रेरी बना रहा था, गद्दे पर बैठा हुआ कवी उब जाता है, जन्ता भी उसे देख के उब जाती है, अगर वो कुड़सी पर बैठेगा, तो तो तोड़ा सतर्क बैठेगा, कुड़ते पजामे का कवी ऐसा लगता है कि हमारी जन्देगी से बाहर है, अगर वो नए जमाने के कपड़े पहनेगा, तो वो ऐसा ही लगेगा, अगर मैं इस पोडियम पर खड़ा हूँ, आप मुझे देख रहे हैं, कई लोग आपस में बात भी गर सकते हैं, सब को पता है, पोडियम कहीं नहीं जाएगा, लेकिन अगर मेरे पास एक माइक हो, और हैंट्स प्री माइक हो, और मैं उसमें घूम के कविता पड़ूं, तो आप सब की जो आई बॉल्स हैं, मेरे साथ ट्रैवल करेंगी, तो कम्यूनिकेशन के नए मोड्स इंट्यूस करने के लिए, चूंकि आईटी में जिस बच्चे को मैं कविता सुनाना चाहता था, व अंसले से आपने ताली पजाई हैंसे उसले ताली बचाई उसने का यह आदमी ठीक है, आदमी ठीक लेगारहै और निंए मिल्फिंए, उसकी जियंदगी की, जो रोज मर्रा की जिंदगी थी असमें उसे जितने परसेंट कविता चाहिए थी जम्याप से कह रहा हूँ, जित तो तब भी वो कविताय लिखता है। सो अगर सौ करोड़ लोग उस सबे थे, मुझे आज भी याद है कि उस समें नब्य करोड सौ करोड की बात चलती थी संदो हजार में, तो मैं कहता था इन सौ करोड़ लोगों का धर्म एक इनके सब के पास है, इनके पास संगीत है, इनके पास फिल्म है, इनका हीरो है, किसी को शारुक पसंद है, किसी को सल्मान पसंद है, इनका पुईट कौन है, इन सौ करोड़ लोगों से पुझाद है, मेरा कवी कौन है, मुझे कौन सा कवी पसंद है, तो कहां से मिले वो क्या मिलते हैं उनके भतीजेर पोते कहते हैं कि बाबा हमारी फोटो किछवा दो उनके साथ कवी के साथ तो बिचारे मुझ से कहते हैं तो मैं उनका बुरा भी नहीं चुकि वो इतना सोच नहीं पाये थे कि आगे बात कहा जाएगी अब आज इंडस्ट्री मेरी आज बुलावे आते हैं जब भी कुछ होता रहता है मंत्री मंडल बढ़ बदल रहता है राजसवाय हो रही होते तो ख़बर आप देखते हैं को रोज छपती है ख़बर कुमार उम्मीद्वार है कुमार जाएगगे इस अब भी चलतार मुझे पता नहीं कि वो होना है कि न पर तो ऑफे मंडिया वेहिए पोली में यृट रॉत नहीं टायर लेता है।। हर वह महीन में साथ आख बहर बार लेता है तो एक लड़का जो केवल कविता है एक लड़की जो केवल शैरी करती है बवसाथ फ्यारी कामती है। तो ससाइटी मेंुसकीwo इसक्या उसक्ती है हस्बेंट को वो कह सकती है कि तू जो काम कर रहा है उससे बहतर काम मैं कर रही हूं मुझे मत रोकना so this is the improvisation of profession आपको अपने profession का improvisation कैसे करना जैसे आपको याद होगा यह सीनियर्स बैठे हैं आपको याद होगा कि आज से फंदरे साल पेले बारे साल पेले हमारे यह जो musical nights होती थी कस्बों में उनमें एक comedian आता था है ना वो अवाजे निकालता था कि धर्मेंदर कैसे बोलेंगे राजंदर कुमार कैसे बोलेंगे प्रान कैसे बोलेंगे वो filler होता था star नहीं होता था star कोई और होता था वो filler की तरह बीच में आता था चार चुटकुले सुनाता था दो आवाजे निकालता था एक situation सुनाता था चला जाता था लेकिन कुछ लोगों ने कोशिश की जौनी लिवर साब ने पहली कोशिश की एक जमाना आया कि वो हीरो के बराबर पैसे लेने लगे आज मेरा चोटा भाई हमारा बहुत प्री है आप सब जानते हैं उसे कपिल ने उसका standard जो है वो imagination से उपर उठा के रख दिया है हिंदुस्तान के किसी भी superstar से बड़ा superstar है कपिल शर्मा काम वो ही कर रहा है जो पहले लोग कर रहे थे पहले भी लोग चुटकुले ही सुना रहे थे पहले भी लोग आवाजी निकाल लहे थे पहले भी लोग गेक्सी कर रहे थे पर उसे लगा कि ऐसा कैसे यह अगर qualche क्रोर की vanity when में बैठ सकता है तो मैं क्यों ने बैठ सकता हूँ काम तो में ज्यादा कर रहा हूं, मेहनत तो मेरी ज्यादा है, क्रेटिविटी तो मेरी ज्यादा है, तो पहली बात है, किसी भी प्रोफेशन में, खुद पर स्वाभिमान करना, गर्व करना, कि मैं जो काम कर रहा हूं, यह दुनिया का सबसे खुबसूरत काम. जब दुनिया की सबसे बड़ी लड़ाई हो रही थी भगवान राम पुल बना रहे थे तो एक मराथी लोग गीत में कविता आती है विनोध भट जी ने उसे कहानी के रूप में लिखा बड़े लोकप्री लिखा के कि बगवान शिलाकी उपर बैठे थे तो देखते थे कि एक गिलहरी जो थी वो खud को लपेटती थी रेट में और जाके फिर समुधर में ना लेती फिर लपेटती थी फिर समुधर में ना ले थी बगवान को समझ नहीं आया तो बगवान ने उठा लिया, बोले क्या कर रही हो, उसने का मुझे छोड़ो तुम जो भी हो, मुझे काम करना है, बहुत काम पड़ा है, बगवान ने का तुम क्या कर रही हो, बोले रामचंद जी लड़ने आये हैं, रामण से उनका पुल बना रही हो, तो बगवान ने का तो तेरे चार कंड रेत में छोड़ देने से मेरा पुल बन जाएगा। जो गिलेरी का उत्तर है वो प्रोफेशनल एक्सिलेंस है और गर्व करने योग है। गिलेरी ने का बने ना बने पुल मुझे पता नहीं है। पर जब हिस्ट्री लिखी जाएगी तो मेरा नाम पुल बनाने वालों में लिखा जाएगा न्याय करने वालों में लिखाएगा। तो यह जो अपने अपने काम पर 24 आवर्स फिदा रहना, जैसे मैंने राजनीती की, लेकिन मुझे उस काम में दर्द होता था, दुख होता था, मैं काम कर नहीं पाता था, टिकेट की मीटिंग करके घर लोटता था, तो ऐसा लगता था, पच्छिस आवियों ने पीटा है म आत्मे कविता बढ़ के आया हूँ, अपने अपने राम कर के आया हूँ, मैं किवल तीन घंटे सोया हूँ, लेकिन एक डिड़ घंटे बोलूँगा, आपको बिल्कुल नहीं लगेगा, यह थका हुआ आदमी बोला है, चुकि मेरे मन का काम है, यह मेरे आत्मा का काम है, जन C.A. तो नहीं मना सकते हैं, इंजीनियर मना सकते हो, बॉस, डॉक्टर मना सकते हो, लेकिन किसी बच्चे को लड़के को C.A. नहीं मना सकते हैं, वो तो जब तक उसने खुदने ना तै कर लियो कि रेड मरानी है, तब तक वो C.A. नहीं मन सकता है, वो तो खुदी बिचारा जब तै कर लेता है कि भाई Agis ने आया मेरे को गिस-खिस के परिशान हो जाता है एक रह गया पेपर, दू रह गया पेपर मेरे भी कई मतीजे बढ़ने मिलते हैं तो बिटा क्या चल ला है बस मामा एक रह गया है बस यह और हो जाए मामा बस एक और रह गया और बन भी गए, उनमें कुछ C.A. हैं भी, और कुछ तैयारी में भी हैं तो आपने ये profession boss इस hall में बैठे हुए जितने भी लोग हैं आपने profession मन से चुना था आपने किसी ने pressure नहीं डाला था अब excellence के अलावा आपके पास कोई excuse नहीं है कौन आपकी बात मानेगा कि ऐसा हो गया था मैंने ये profession कभी बनने का अपने मन से चुना था मेरा बड़ा भाया I.10 था, मेरे पिताजी प्रोफेसर थे आप में से कुछ लोग अध्यापकों के बेटे हो तो आपको पता होगा के कितना प्रेशर रहता है पीचर्स के बच्चों पर अप्रेल मार्च में जब स्कूल कॉलेज बंद हो जाते हैं तो बच्चे कूटने की प्रेक्टेस वो घर पे ही करते हैं हम उसी प्रियोक शाला से निकले हुए हैं मतलब हमारा बड़ा भाई एक इंजिनिंग क्या कर गया उसने हमारी सिंदिगी में नरक होल दिया एक उसको देखो एक उसको अरे भाई उसको थी चुल इंजिने बनने की बन गया मेरे पीछे क्यो पड़े हो भाई मेरे को क्यो बर्नॉली की एकवेशन समझा रहे हो कि उपर से प्रेशर पढ़ने पर ऐसे नीचे से चीज उड़ जाती है मैं इश्क का आदमी मुझे इतना समझ में आता था कि इसी लड़की से इश्किता उप पास से गुजरती है उसका दुपटा हिलता है तो मेरा आस्ते तोप पर उड़ जाता है पूरा एंदे एंदे वर टीचिंग में परनॉली एकवेशन जसको सपहार आउट उड़कीन आउट में अपनूली सिसग आपड़ी चैबल है मैं तो पुर्ण बाद एक दो बात आपसे और शेयर करूँगा, वो है कि आप ऐसे काम में हो, और खासकर इस संस्थान में आप ऐसे में हो, जहां अकेले के पराक्रम से विजय नहीं मिल सकते। हिंदुस्ताल में सौरभ गांगुली के टीम कैप्टिन बनने से पहले, रिकॉर्ड तो बनते थे लेकिन भारत नहीं जीतता था। कपिल पाजी के टाइम में हम एक बार वर्ड कप ले आए, उस समय भी जो लोग पराने उनको पता होगा कि कितनी ज्यादा अंदर यंदर टीम में कल है थी। एक हमारे बहुत बड़े क्रिकिटर हैं, नाम लेना नहीं चाहिए, बड़े रेवरेंड हैं, उनकी बड़ी इज़त है, लेकिन उसके बाद भी उनका पूरा जीवियन एकात्म पराक्रम पा था, वो दुनिया के नंबर वन बैट्समन थे, वो ही थे, टीम कुछ नहीं थी, डेड़ सोरन बने तो उनके 135 और बाकि में टीम आउट है, कुछ था ही नहीं, कपिल पाजी ने पहली वार, जुकि गाव से आये थे, चौधरी आदमी थे, उनने का नहीं नहीं ऐसे नहीं चलेगा, लेके जाएंगे, और आउट अब दो नोवेर हम लोग पहुँचे, और जिसे ब्लेक थंडर कहा जाता था वेस्ट इन डीच को, जिसका थर्ड रो, हेकटरी जिसकी बनने वाली थी और जोच दिया था पूरा उसके बाद सौरब गांगुली जी ने ये काम किया पहली बार वो जेस्टर्स आपने देखे होंगे कि एक साथ हाथ मिला के कुछ संकल पर ना हो तो मैदान के बीच में खड़े हो ना एक साथ इखटे हो ना यानी की टीम बिल्डिंग राम और रावन की लड़ाई में केवल यही एक अंतर था जिसके कारण रावन हा रहा है एक जो पंक्ति में बोल ला हूं इसे आप अपने जीवन में लेके जाना रावन को अपने एहम पर भरोसा था और राम को स्वेहम पर भरोसा था आप अपर दौनों का समवाद देखिए चाहे राम चरी तमानस में देखें चाहे वालमी की रामायन में देखें साउथ इंडिया के हमारे दोस्त बैठे होंगे तो कंबन की रामायन में देखें दर्शमेशपता गुरुगोविन सिंग जीने भी राम कहानी लिखी है राम कता लिखी है आप लिए भी राम की कहानी देखें हर जगे रामायन जो है वो फ्रस्स्टेंस में बोलता है मैं ये है बड़ी मशूर कहानी भी है कि माता कौशल्या ने पूछा कि रावन को मारा र रावन की मैंने रावन को मारा एक वर्ल्ड चेंपियन जो टीम थी जो साथ बार विश्वजीत चुकी थी ऐसी सेना थी रावन की और उस रावन की सेना के सामने राम ने ऐसे लोगों को तैयार किया जो कभी युद्ध लड़े ही नहीं थे जो वनवासी थे ट्राइबल्स थे जो उपेक्षित थे मलाह थे वंचित लोग थे वानर का मतलब क्या है बंदर नहीं है वानर का मतलब संस्कृत भाशा में वह माने विशेश विशेश नर जो लोग पेड़ों पर मचान मना के रहते हैं जिनको एक पेड़ से दूसरा आता है जो ऐसे लाको में रहते हैं तो विशेश नर अजो आप विशेश नर होंगे जंगल में रहेंगे तो आपके बाल भी बढ़ जाएंगे सब चीजे बढ़ जाएंगी और आप सामानी रूप से रहेंगे अप कपड़ों के बारे में बहुत जागरित नहीं रहेंगे कपड़े फस सकते हैं उचलने कूधने में आपके तो आप कपड़े भी ऐसे ही पहनेंगे शामाने रूप से बड़ा वेग्यानी के मामला लोग कहते हैं जटायू के पंक तूट गए जटायू कोई पक्षी नहीं था मेरी व्याख्या निजी यही है जटायू जमाने के सबसे अच्छे जट ओडाने वाले पाइलेट थे यह जैसे अभिनंदन साब वो जो जहाज उड़ा रहे थे उस जहाज में यह तक्नीक थी कि दूसरा जो जहाज को जा रहा है उसमें क्या हो रहा है इसे अपने स्क्रीन पर देख सकें उन्होंने पीछे से उड़ते वे एक बड़े जहाज में देखा कि एक औरत का आपरण हो रहा है एक महिला का और उन्होंने देखा कि ये महिला की आवाज में मैच करता हूँ पिली देता में डाल कर। उन्होंने वोईड़ डेटा में वाइस डाला तो डे creations आवाज आई कि ये तो आयोद्या की मारानी और मिधिलाए की राज़कुमारी सीटा की ऑवाज है। उन्होंने अपने फाइटर प्लेन से उस जहाज के उपपर हमला किया, पहलों से अलर्ट किया, आप या परणु मत करिये, फिर हमला किया, लेकिन डैफिनिटली रामण का जहाजता, एर फोर्स वन, हर रामण के पास एर फोर्स वन होता है, तो उसमें जादा मिसाइल थी, उस ने काउंटर अटेक किया और प्लेन क्रेश हो गया, प्लेन क्रेश में जटायू ने जो टाइमली एजक होता है वो ले लिया, और जब वो नीचे गिरे तो उनको चोट लग गई और तब लोगों ने बताया कि एक फाइटर प्लेन क्रेश हो गया, पाइलेट पड़ा हुआ है उस पाइलेट से राम ने बात किये कम्प्लीट साइंटिफिक है ये तो बाद में लोगों ने कह दिया जैसे लोग कहते हैं साब भगवान कृष्ण ने परवत उठा लिया मैं लंदन में था तो किसी ने मुझे से पूछा था मेरे तीन देन के सत्र थे साब आप कैसी बाते करते हैं आप क्या तो ऐसी नॉन साइंटिफिक बाते होती है ऐसे परवत कैसे उठ सकता है पत्थर उठा के दिखाईए मैंने का भाई मेरे घर में हम चार भाई है दिवाली होली पर जाते हैं तो हमारी एक दूसरे नंबर का जो भाई है उसकी जो वाइफ है बाटनी की प् इ fullness रहती है तो जब वो आ जाती है तो शाम को मेरी मा किया की अमिता आगे इसने पूरा घर उठा लिया है तो फोली प्लों को मिलकर इक डीजास्ट्र मेंजमेंON गराईぎ परवत गिरिराज का था, वहाँ पूरे बरज के लोगों को विस्थापित किया, और चार महीने ठीक से सैनिटेशन चलाया, पानी चलाया, सब चलाया, तो लोगों ने का, कितना अच्छा लड़का है, पूरा पहाड हाथ पोठा लिया, पूरा पहाड उंगली पोठा लिया, लेकिन राम ने तो ऐसी टीम तैयार की, जो कभी लड़ी नहीं थी, लेकिन राम ने उसमें अपना भरोसा इस्थापित किया, जो टीम आपके साथ काम कर रहे हैं, जिल्लों के साथ आप काम कर रहे हैं, अगर आपको अपने साथी के उपर भरोसा नहीं है, तो कौज पूरा नहीं होगा, ये तैबात है, ये निश्चित बात है, इसलिए आप समझ लीजिए, और भरोसा भी कैसा, भरोसा तर्क से बाहर होना चाहिए, भगवान भी भरोसे पर तभी अमल करता है, जब तक आप उस पर भरोसा करते हैं, हमार यह कहान ही आती है कि, द्वारिका में कृष्ण जी खाना खा रहे थे रात को, तो अचानक पहला टुकड़ा जैसे मूँ की तरफ गया, उसे छोड़ के थाली में और बाहर गेट की तरफ भागे, रुकमणी जी भी भागी, पीछे-पीछे सैना पती भागे, बहुत तेज भागे, पीतामबर कहीं गिर गया, कुछ कहीं गिर गया, चपल गिर गई, भागे बहुत तेज, अचानाग गेट तक गए, एकदम रुके और फिर वापिस आगे, और फिर खाना खाने लगे, तो रुकमणी जी ने पूचा की भागे क्यों, बोले, वरंदावन से मेरा एक दिवाना आया था, वो कनईया का के मुझे ढूण रहा था, एक तारा बजाते हुए, लोग उस पर पत्थर फैंक रहे थे, कि पागल है, पागल है, और वो रो रहा था, तो उसे बचाने जा रहा था, अब आपके समझने लाइक बात है, तो रुकमणी जी ने का वापिस क्यों आ गए, बोले, अभी तक तो वो मुझे पुकार रहा था, जैसे ही में गेट पर पहुचा, उसने एक तारा फैंका, और खुद दोनों हाथों मैं पत्थर उठा के लोगों पे फैंकने लगा, तो मैंने का ये खुद ही लड़ लेगा जब इसने खुद ही पत्थर उठा लिए, इसे कहते हैं भरोसा, अगर भरोसा है, हौनुमान को काम डेप्यूट करते समय, राम ने ये नहीं बताया कि अगर पकड़ लिए गए तो क्या करना, राम ने सिर्फ इतना कहा, राम ने भी नहीं कहा, जामवंत से कहा, किसी को भेज़दो कोई बताई आए, बस सीता से इतना कही आए, सीता को देखाए कि कैसी है, और बता आए कि मैं आउँगा, दो बाते बतानी थी, इसके बाद का सारा प्रोजेक्ट जो था, वो हनुमान जी का, खुद का था, उन्होंने कोई टी एडिय नहीं लिया, है ना, खुदी टेक ओफ किया, खुदी लेंड कर गये, इसे कहते हैं, मिनिमम इंपुट, मैग्जिमम आउटपुट, हर काम, वहाँ जाके फस गए, उन्हें भूक लगी, उन्हें खाना खाया, पेड़वेट तूट गए, लोगों ने पकड़ लिया, देख लिया, बंदर है, उसके बाद, अब उन्हें लगा कि वो छुट भी सकते थे लिए, अब उन्हें का, जल देख ही आता हूँ पूरा, तो यहाँ जो इस्तमाल की बुद्धी, उसके लिए राम ने कहके नहीं बेजा, तो आप जब टीम के साथ करें, इस संस्थान में काम करें, तो आप कितने भी महत्तुपूनों, कितने भी अच्छे हों, कितने भी द्वानों, कितने भी बड़े पदपर हों, जाए उपर बैठे हों, जाए नीचे बैठे हों, जिसको काम सब्ते हैं, यह मानना, इस काम में उससे बहतर आदमी अच्छा करके दिखाएगा, मैं इसके साथ कड़ाओगा, और अगर आपको यही शंका हेगि यहां कि नी मैं कर ये आख देतां मैं कर देतां मैं कर देतां तो आपनी अपस separate भी उहां कियो树न मैं क्यों कि क्यों क्यों कि है मैं कियों थिर्षी आष्सence सामय, को मैं देखता था जब माइटी हो जाता था वह से गुजरते समय मैं इसकी बिल्डिंग देखता था तो मैं सुछता था ये कौन लोग हैं ये क्या करते हैं समय ने चकर लगाया मैंने भी कुछ थोड़ी लोग प्रिये तक हमाई आप यहां तक पहुंचे तो हम दोनों का सुय अगर इस संस्थान से आप स्वेम को बड़ा मानने लगेंगे तो यही बात खतम हो जाएगे हैं मैंने प्रोफेशनली एक इंडस्ट्री को बड़ा किया है जितनी महनत कर सकता था मैंने शोशली एक आंडोलन को खड़ा किया है जब आंडोलन हो रहा था तो ये माना जाता कि आंडोलन का मतलब 200 आदमी 300 आदमी जब मैंना के पास गया था रालेगन से तो अनने मुझ को का कि अंशन तो कर लेंगे लोग पाल पर में रालेगन में करूंगा तो मैंने का अनना रालेगन में नहीं करिए तो बले नहीं तुमारी दिली बहुत कठोर है बड़ा कठोर बेएडल कर दिल काया पर अनना है तो बुले मैंने का क्यों नहीं नहीं आता अम हो वहान तो 300 आदमी भी नहीं आता है और एंड में दिन में रजार आदमी आता है रात को 200 आदमी सोता चाहा आ जहाँशन में बहुता है पल्य कि तू C लुकि मैं कॉलेज़े में लोग प्र थे कि शोशल जो अंदोलन है वो अब सफल नहीं हो सकता भारत में लेकिन हुआ आजादी के बाद का इतना बड़ा अंदोलन हुआ कि पुरी दुनिया में जो हिंदुस्तानी थे उससे प्रभावित हुए उसके बाद एक पॉलिटिकल वेंचर करके देखा राजनीती करके देखी बाद में हमारे साथ होगी that is a different thing बट करके देखी आजकल मैं राम पर बोल ला हूँ तीन दिन के session होते हैं अपने अपने राम के question sessions होते हैं राम कथा के माद्दम से बोलता हूँ तो मैं देखता हूँ कि उस संस्थान में जो लोग पहले से मौजूद हैं मैं बड़े आदर के बात कर रहा हूँ उन में बेचेनी शुरू हो गई है वो सवाल ठाने लगे है ये तो सन्यासी भी नहीं है ये तो ग्रहस्ट है ये चमला पहनता है इसके बाद भी ऐसा क्योंकि उनको मुझसे कोई समस्या नहीं है एक बना बनाया ट्रेंड है उससे उसके तूटने से समस्या है तो आप जो भी ऐसा काम करेंगे जहां तक ये संस्थान आया है संविदान से बड़ी आयू का जो इसे नेक्स लीप में लेके जाएगा तो कुछलों को बेचे नहीं होगी लेकिन अगर आपकी आख में लक्ष ठीक है तो मेरी दादी कहती थी के बेटा मन से रो तो फूटी आख से भी आँसो निकलता है अकर मन से रोया जाए संस्थान से बड़े बनने की कोशिश जो भी आत्मी करेगा वो संस्थान को भी नीचा करेगा और स्वेम को भी समाप्त करेगा इसलिए टीम स्प्रिट की तरह काम करें न देखिए हनुमान के पास आजगल जिसे आप बॉम्बे आईए फ्लाइट में बैठके तो एक तो अंग्रेजी स देश में कोई खराब भाषा नहीं है अच्छी भाषा मेरे पस ग्रिजुशन में थी मैंने विशिद्याले टॉप किया अस लेंग्विच में लेकिन मुझे उससे बहतर हिंदी लगती है क्योंकि वहीदार एमान कितनी भी खूबसुरत हो सकती है मा से सुन्दर नहीं हो सकती है तो जो कंफर्ट जो आराम मुझे है मुझे अंग्रेजी से कोई नाराज़गी नहीं है अच्छी भाषा है भाषा तो जितनी है जादा आए उतनी अच्छी है मेरे को तीन चार भाषा आती है मेरा बड़ा मन करता है कि वे बांगला भी सीखूँ मराथी भी सीखूँ गुजराती तो सीखनी चाहिए आजकल तो जनको आती है भाईया वो बस उनको तो कोहनी तक प्रणाम है लेकिन हिंदी अपनी भाषा है अपने इसाब से कह से ते मैं देखता हूँ कि दिल्ली से बॉम्बे की जब फ्लाइट में आप बैठिये अंग्रेजी हमारे एक थाबू है दिमाग का मस्तिष्क का गुलामी का आपकी बघल में बैठाव आदमी विसतार की फ्लाइट में पहली बात तो विस्तार नहीं है वो विस्तार है जैसे कृष्णा नहीं है कृष्णा द्रभफि का नाम है वो कृष्ण है अई प्रीच कृष्णा इसे थे यूदु नो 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 I preach Krishna नो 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 Lord Krishna I do yoga एक आसन फालतु करती है क्या इस योग भाई ये योग है मैं वाँ रिषिकेश में गूम रहा था एक शूट कर रहा थे हम रिषिकेश में वाँ पांच बजे उटके इसी लिए कर रहा था ये लाइट उससे में अची होती है वो डिरेक्टर ने का कुमार साफ लाइटिंग अची होगी तो मुझे चलना था और वो पैरों के निशान पे कैमरा मूव होना था तो हम शूट कर रहे थे एक अलबम के लिए तो हम कुछ लड़के लड़किया गए उन नही शादी ओके गूमने गए उंगे उपन मसुरी वसुरी तो उन में दो बच्चे फोटो कि चाह रहे तो मेरी जैसी आद आद एक कि चलो भी खिच वालों तो मही गया तो इसने का तो सिर्व लांग ताइम सुर फैन ए नियर इमेजन सर कि आप गैंजीज के किनारे मिलेंगे तो मैंने कहा कि Ganges यह कौन है तो बले सर इस रिवर मैंने कहा बिटा यह गंगा है और जब चलेगा ना उपर की तरफ तो Ganges कह के मुं में डलेगी गंगा जल कह के मुं में डलेगी तो यह जो कम्तरी है यह जो आपकी आपके अंदर के कम्तरी है कि यह जबान मिर को इसलिए बोली है कि मुझको तो दिली की सीधी फ्लाइट में विस्तारकी में जो बिजनिस क्लास में बैठता है एर इंडिया में भी जो बैठता है वो अंग्रेजी बोलने के चक्कर में लॉजिक की हत्या करता है वेल कुमार जी फ्लाइं टॉबंबे मैंने का नहीं रास्ते में कोट पुदी कुदूँँगा चाता लेके यू मस्त बी जोकिंग मैंने का शुरू तो तैने करी थी भाई अब जब यह जहाज बंबे जा रहा है तो मैं रास्ते में कहां उतर जाओंगा भाई क्या सवाल पूछ रहा है कुछ और सवाल पूछ तो तो ये अच्छा फिर आप उससे पूचिए क्या करते हैं और अपमें कैसे I did graduate from Cambridge then I go to Harvard then I work with Mackenzie वो स्वेम बड़ा है बाकी सब चोटा है Harvard भी छोटा है Cambridge भी छोटा है Mackenzie भी छोटा है इसलिए कहता हूँ राम कता पढ़िये इसलिए कहता हूँ अपने अपने राम के सत्रों में आईए सुनिये हनुमान के पास गर्व करने योग के सारी डिग्रिया है आप तो सिर्फ चार्टेड अकाउंटेंट है बॉस उनके पास तो सारी डिग्रिया है वो जूनियर चैंपियन है वर्ड के पहले ही बच्पन में खा गयते है सूरज को वो पंच तत्वों में एक वायू के पुत्र है उनके गुरू शंकर है जो उने अपना बेटा कहते है ग्यारमारुद्र इंद्र ने उने वर्डान दिया है कि तुपानी में नहीं डूबेगा अगनी ने वर्डान दिया है तो आग में नहीं जलेगा इसके बाद भी अगर कोई भी उनसे जंगल में भी आधीराथ परिचे पूछता है अशोग वाटिका में मा सिता पूछती है कि बंदर तु कौन है तो यह नहीं कहते कि ओ आई डिड यूनो ऐसे नहीं कहते हो इस इस कॉल इस इस कॉल इंस्टिटूशनल प्राइड यह जो अपका इंस्टिटूट है चार्ड़ एकाउंटेंट का इसका गर्व आपके अंदर होना चीए जो अपने बैच लगाया है क्या कहते हैं अन्वान वो पूछते तू कौन है तो अपना परिचे कह देते हैं राम दूत में मात जान की मा में राम का दूतू राम is the institution where I work में मां काम करता हूँ दिस इस दे पहचा उनकी डिग्रीज का वर्णन है आप आप एक्सल कर सकते हैं आप उपर बैठे हैं तो निश्चित रूप से अपने अलेक्शन जीते हैं ये सबसे बड़ी उपलब्दी आपकी सबसे बड़ी डिग्री है आप उनकी डिग्री हनुमान की डिग्री गिनाई जाती है लेकिं लास्ट में एक ही डिग्री है कि राम के दूत हैं उनके हां काम करते हैं मनो जवम मारुत तुल्ये वेगम वातत मजमवानर यूत मुक्यम जितिंद्रियम बुद्धिमतं वरिष्ठम और रंत में क्या है? श्री राम दूतम शरनम प्रपद्ये मैं राम का दूत हूँ, उसकी शरन में जाना है तो आप पर ते करता है कि आप पीछी क्या बोना चाहते हैं तो मैं, I'm sorry, मैं थोड़ा डिस्कोर्सिव हो गया हूँ पर मुझे लगा कि बहुती घरेलू मैफिल है और खास्तर पर आपने इतना शोर मचाया था तो से मुझे लग गया कि आप बात करने लाइक आदमी हैं आप से बात की जा सकती हैं जनररी अशी महिलों में और ऐसे कंवेंशन में बहुती हैं जिसे करते हैं बहुती होता हूँ कि ये बोलना है ये नहीं बोलना है लिकिनि, I'm pouring out of my heart मैं अपने हिर्दे से आप से बात कर रहा हूँ दिल से आप से बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूं कि 10 साल बाद, 15 साल बाद, मैं कमी ट्रेवल कर रहा हूं, आप में से एक आदमी मुझे मिले जो उस समय जिसकी C.A. कंपनी का काम 2,000 करोड़ का ओ, 4,000 करोड़ का रो मुझे कैसे कि मैं आपको वेस्टिन में सोना था, आप हमारे कंवेंशन में आये थे, तो मुझे अच्छा लगेगा, यह जो इन्वेस्टमेंट इन जेनरेशन है, यह मैंने परस्नली करके देखा है, जब 2000 और 2002 में जो कवी संवेलन थे, टेडिशनल प्रोग्राम्स थे, उनमें से मुझे बार कर दिया गया, डिलीट कर दिया गया, तो मेरे बास जगे कहां बची थी, तो मैं इंजिनिरिंग कॉलेजिस में गया, आये टीज में गया, अभी मुझे पले इंटिडूस कराते वे, सर बोल लए थे कि जिस लड़के को मैंने 2004 में कविता सुनाई थी, वो उस समय गूगल का लेंगविज हैड था, और उसने काया कि बॉस जब मैं पड़ता था, कवी आया था, और पांच जाल लड़के नाच रहे थे, गा रहे थे, खुश हो रहे थे, यानि कि आपने इंवेस्मेंट किसमे कि और जिस समय में वो काम करता था, पूरी इंड़स्ट्री मेरे खिलाफ थी, कि लड़कों को काव कवचा सुनानी, और अंग्रेजी, और कुट चलता था, मेरा और कुट पर एक फैन क्लब था, मुझे आज भी आदे कि हिंदी के बड़े कभी हैं पदमश्री हुनोंने कि समय की आहटें पैचानना की कल क्या होने वाला है, और नेक्स जेनरेशन में इंवेस्मेंट करना, आपके घर में अगर पांच बच्चे ऐसे हैं, जो त्वेल्थ की तरफ जा रहे हैं, नाइंत की तरफ जा रहे हैं, आपका काम देखकर अगर उनमें से एक बच्चे के मन में भी चार्टेड एकांटेंट बनने की अच्छा पैजा नहीं हुई है, तो इसका मतलब आपका रिप्रेजेंटरिशन अपनी फैमिली में ठीक नहीं है, उसको पताई है कि इतना कथिन नहीं है, मैंने किया तू भी कर लेगा, और बट अच्छा जोब है, मैं जिस को लान कंपनी है, बड़े क्लाइंट से पास, ज्यादा बड़ी होगी होगी, अब तो शायद हादार करोड की होगी, उसका बेटा मेरी बेटी के साइड पढ़ता था, फिफ फोर्थ में बच्चे पढ़ते थे, तो एक दिन वो मुझे सुभे गूमता गूमता मिला मुस, तो ने क अब ममा एंजिनेर, तो उसके अब ममा एंजिनेर का ललका है, जब क्यों बनेगा बुझे पापा के पास इनोवा है और सामने कभी रहता है, कुमार अंकल उसके बाद मरसिडीज है, तो और तोब मनेगा, तो हो सकता है कि आपकी मैं आपसे पिर विनम्रता पुरवक उ मेरे जीवन में इन कपड़ों का इन घड़ियों का इन गाड़ियों का कोई योगदानी है, मैं में बिल्कुल इंट्यूंड नहीं हो, मैं आटो में बैठ सकता हूं, में आटो में बैठ सकता हूं, मेरे बराबर है, करना फकीर है तो क्या दिलगीरी, सदा मगनमन रहना जी, कोई द हाती ना कोई दिन गोड़ा कोई दिन पैदल चलना जी क्या फरक पड़ता है हमने तो रोडवेज की बस से सफर शुरू किया है सो रुपे में पवली कविता पड़ी थी 1988 में हापड में जैन समाज का कभी सम्मेल होना था था हंडेड रुपीज यह भी पता नहीं था मिलेंगे वो तो दे दिये थे उन्होंने और उसके बाद चार्टर से भी पड़ी है लंदन जाके वाँ भी जाके पड़ी है कि चार्टर ही ले गए है और चार दन उसी में गूम रहे है कि अब इसकोटलेंड हुआ है तो यह जो सफर है इससे में डिसकनेक्ट हूँ बट मेरी भूख खतम नहीं हुई है मुझसे मेर मेरे पिताजी मेरी पतनी से पूखते कि अब यह क्या चाहता है क्यूं बेचेन है तो मैं उससे यह कहता हूं कि जस दिन ब्राजील के समुद्र तट पर दूप इसनान करती हुई लड़कियां गाएंगी कोई दिवाना कहता है उत दिन समझूंगा काम पूरा हो गया क्योंकि और अभी तन्जानिया से आपने देखा ओग एक वीडियो ऐएता तन्जानिया का अच्छा में नै अभी आप से प्रोफेशनले की बात की फ्रोफेशनले क्सिलेंस में यह बात है कि इस बात के पैसे नहीं मिले है मैं केवल आप से पहली बात तो आप सब मुझसे बड़े हैं एजुकेशन में एक्सिलेंस में आपने जगे बनाई है आपने मेरी बातों को इतनी ध्यान से सुना है जो मेरे मन में बात थी मेरा सिर्फ कहना यह है कि बहुत बड़ा काम आप कर रहे हैं हिंदुस्तान का जिससे स्पंदन रुक सकता है उसको आप चला थे हैं हमें तो याद है बैंकर्स के अलावा जो सबसे ज्यादा परेशानी में थे और मेहनत कर रहे थे नॉट बंदी के टाइम वो आप ही लोग थे क्योंकि आपको सब क्लाइंट परेशान कर रहे थे कि क्या करें नहीं आप नहीं कर रहे थे पर आपको तो परेशान कर रहे थे लोग बाग भई हम क्या करते हैं हम जब पैसा लेते हैं शो का पैसा लेते हैं तो हम क्या करते हैं जब वो मुझसे कहता है कि कर देक्स कर डिख कर दिख को कि चेक्सान गर्ता हो तो थे लिखा होता है कि 54 लैक रुपीज। 67 लैक रुपीज। मुझे लंगता है ख्रीदया तो पिर उपर कुछ एग्कार रहता है CBDTT कि कि क्या क्या है वो मैं अगा यह बाई सब कौन है बुले नहीं साब वो टेक्स जाना है एडवांस टेक्स जाना है तो इसा लगता है कोई निकाल के लेगा टुकुड़ा हमारे हाल से फिर वो C.A. जो है वो C.A. डॉक्टर की भूमिका में आता है जैसे इंजेक्शन लगाने से पहले वो इस्प्रिट किस्ता है ना ऐसे कर सर यह तो देना ही पड़ेगा सर देखिया मैं से तो यार देख यह क्या इतना सारा कैसा है आप सर देखो यह तो होगा तो आप बने बहुत मन के साथ सुना हाला कि यह मेन्यू में नहीं थी पोईट्री जो मुझे बताया गया तो उसमें कविता पाथ नहीं था उसमें यही था कि एक घंटे का एक सेशन है लेकिन मैं आपको सुना देता हूं अगर आप कहते हैं तो और यह कुछ कविताएं इतनी लोगप्रिये हुईं कि इन्होंने सरहदें तोड़ दी कि कोई दीवाना कहता है कोई इमागल समझता है मगर धरती की पेचे हैं ही को असमागल समझता है मैं तुझसे दूर कैसा हूं तु मुझसे दूर कैसी है यह तेरा दिल समझता है तु मेरा दिल समझता है इसे कहते है प्रोफेशनल एक्सिलेंस कि मुझे गाना नहीं था तो मिने आप सी गवाया प्रोफेशनल थेर स्टीन क्यूर प्रोफेशनल प्रोफेशनल झाल झाल